हेलो फ्रेंड्स तो बात करते हैं हिंदी की। बहुत सारे छात्र परेशान रहते हैं कि हिंदी में कैसे करें, हिंदी का पेपर कैसे करें और किस प्रकार हिंदी में नब्बे से ज़्यादा अंक प्राप्त किए जा सकते हैं, क्योंकि कई छात्रों को डाउट होता है और ये सोचते रहते हैं कि हिंदी, क्योंकि हिंदी कई सारे छात्र लाइटली भी लेते हैं। कैसे गद्यांश करेंगे, कैसे पद्यांश करेंगे, प्रश्नोत्तर कैसे करेंगे, खंडकाव्य में जो जो सुभाष आता है वो कैसे करेंगे, क्योंकि मैं लखनऊ ज़िले की बात कर रहा हूँ, बाकी सभी ज़िलों में खंडकाव्य अलग अलग होता है और किसी भी ज़िले का अगर खंडकाव्य होता है तो वो ज़्यादातर चरित्र चित्रण याद करने की आवश्यकता है, क्योंकि चरित्र चित्रण बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी नायक। हर खंडकाव्य में एक नायक होता है जिसका आपको चरित्र चित्रण तैयार करना ही पड़ेगा, चाहे आप टेंथ में हो चाहे आप ट्वेल्थ में हो। अब बात करते हैं जो हिंदी होता है, हिंदी सब्जेक्ट को कैसे ट्राई करें। देखिए, जो पहले हिंदी आपको पता है बीस नंबर का आपका ओ एम आर होगा। इससे पहले जो होता था सब थियरी होता था, आपको सब लिखना पड़ता था और जो व्याख्या होती थी वो भी आपको पूरी अटेम्प्ट करनी पड़ती थी, कैसे लिखना होता था सब आपको इस वीडियो में प्रोवाइड किया जाएगा। सबसे पहले ओ एम आर पे बीस प्रश्न आएंगे और छात्रों के मन में प्रश्न ये होता है कि ओ एम आर पे आने वाले बीस प्रश्नों का उत्तर कैसे करें। देखिए, जो ओ एम आर पे बीस प्रश्न आते हैं उसमें आपको पता है जो पांच प्रश्न होते हैं वो आपके गद्य साहित्य और पद्य साहित्य के इतिहास से आते हैं। और राइटर का नाम कैसे पढ़ें, कैसे राइटर का नाम याद करें, पहली बात ये, जो चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि बाईस फरवरी से जो आपके पेपर हैं सभी जानकारी इस चैनल पे हर पेपर की जानकारी आपको प्रोवाइड की जाएगी। अब बात करते हैं कैसे अटेम्प्ट करना है। देखिए, ये जो पांच प्रश्न होते हैं, मेरा कहने का मतलब ये है कि ये लास्ट के आप केवल पाँच दिन जब पढ़ बचे एग्ज़ाम में तब आप तैयार करें। इम्पॉर्टेंट ये होता है कि कैसे तैयार करें, कहाँ से प्रश्न आ सकते हैं। ये पांच जो प्रश्न आते हैं ये फुल सिलेबस से आते हैं, फुल सिलेबस समझ रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप जितने भी राइटर हैं, आप कह देंगे सर राइटर तो बहुत सारे हैं। देखिए, सभी राइटर नहीं पढ़ने आपको, राइटर जो होंगे आपको वही पढ़ने जो आपके बुक में होंगे। जैसे आपके हो गए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, उनके जितनी भी रचनाएं हैं। इसी तरह जयशंकर प्रसाद, पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी हो गए, जयप्रकाश भारती हो गए, जितने भी ये राइटर हैं आपके बुक के। उधर अगर आप बात करेंगे तो सूरदास, तुलसीदास, इनकी रचनाएं तो नहीं आती क्योंकि ना के बराबर तो इनकी रचनाएं हैं, ये सबको ही याद रहती हैं। महादेवी वर्मा, इन सब की रचनाएं आपको याद कर लेनी है। सबसे पहला काम ये है। देखिए, एक एक नंबर इंपॉर्टेंट होता है, आप एक भी नंबर को स्किप नहीं कर सकते। एक नंबर से लाखों बच्चे आपसे आगे हो सकते हैं, तो हर नंबर इंपॉर्टेंट है। फिर इतिहास की बात करेंगे तो सभी जो काल या युग होते हैं उनकी समयावधि, समयावधि कैसे याद करेंगे। देखिए, समयावधि याद करने के लिए एक अलग से तरीका है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं। सबसे पहले पद्य साहित्य में आपको पता है चार काल हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। आधुनिक काल में ही पांच युग आते हैं आपके।
जैसे आपका एक भारतीय युग हो गया, द्विवेदी युग हो गया, छायावादी युग हो गया, प्रगतिवादी युग हो गया, नई कविता का युग हो गया, तो ये सब युग उसी के अंडर आते हैं और सबकी टाइम लाइन आपको ये मैं प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहें। तो ये पांच प्रश्न लास्ट में उनकी तैयारी करेंगे। जो बड़ी मछली है, जो बड़े नंबर जिनसे आते हैं, तो ये दस नंबर आपके ये हो गए। फिर बाकी जो दस होते हैं वो आपके आते हैं ग्रामर से, जैसे हास्य रस का स्थायी भाव आ गया, या इसमें देख ले पूछ लिया, सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आतप पर, प्रभात। अब ये जो पूछा गया है इसमें अलंकार पूछा गया है। अब अलंकार आप कैसे ट्रिक करेंगे कि कौन सा अलंकार आया है? देखिए ट्रिक करने और कैसे पहचानेंगे कि अलंकार कौन सा है। जैसे हम मनो शब्द आया है तो मनो जनहु मानो, जब किसी चीज़ को हम मान लेते हैं या मनहु करते हैं तो मनहु का मतलब होता है मान लेना, और मान लेना आपको पता है उपमा में तो तुलना होती है, और जो मानते हैं वो कौन सा अलंकार होता है आपका? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो इसमें कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। मनहु जनहु, तो मानना मतलब उत्प्रेक्षा, ठीक, ये याद रखना। संभावना मतलब मानना ना संभावना, आपको पता है उत्प्रेक्षा अलंकार की। फिर ये जो पांचों प्रश्न हैं सब जो आपको पता है समास समास से आएंगे, ये आपको भी अलग से तैयार कराएंगे, क्योंकि वाच वाला प्रश्न है, कई छात्र वाच को लेकर परेशान होते हैं, कैसे सॉल्व करना है वो भी आपको बताया जाएगा। तो वो भी आप बिल्कुल आराम से कर सकते हैं, उसके लिए भी आपको निश्चिंत रहने की आवश्यकता है, वो भी आपको बताया जाएगा। अब प्रश्न ये आता है छात्रों के मन में कि ये जो खंड काव्य है, मतलब जो आपकी ये व्याख्या है, खंड काव्य तो अभी आपको बताएंगे कैसे सॉल्व करना है, ये जो व्याख्या आ गई है, इस ये जो अंडरलाइन है इसकी व्याख्या कैसे करें, सबसे बड़ा प्रश्न तो यही होता है छात्रों के मन में। और अंडरलाइन वाले की व्याख्या तो आती ही है, अब तो पहले तो गद्य में ही आती थी, अब तो पद में भी अंडरलाइन आने लगा, और इसमें तीन प्रश्न भी आते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे करना है आपको बता। देखिए ये आपके विचार होते हैं, जैसे एक यहाँ पे है कवि के विचार हैं, है ना, और कवि के विचार क्या होते हैं, कवि के विचार में ही आपको अपने विचार शामिल करने हैं, बस इतना करना है आपको। तो गद्यांश का संदर्भ लिखना है, संदर्भ आपको पता है कैसे लिखा जाता है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तिका हिंदी के मित्रता नामक चैप्टर से लिया गया है। तो इस तरह से आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करनी है, तो सबसे पहले एक बात याद करनी लेनी है आपको कि ये जो लाइन कही जा रही है किसके द्वारा कही जा रही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा। तो जब भी आप ये यहाँ की व्याख्या करेंगे तो व्याख्या में लिखेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार क्या कहा जा रहा है, यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव रुचि के लोगों में मित्रता हो सकती है। मतलब उनके अनुसार ये कहा जा रहा है कि अगर किसी व्यक्ति का स्वभाव अलग भी हो तो भी उन दोनों में मित्रता हो सकती है। स्वभाव और रुचि का मित्रता से कोई संबंध नहीं है। विपरीत स्वभाव के व्यक्ति की भी आपस में मित्रता हो सकती है। और ज़्यादातर आपने देखा होगा जो विपरीत प्रभाव स्वभाव के व्यक्ति होते हैं वही एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, क्योंकि हर समाज में विभिन्नता होती है, समानता नहीं होती, हर व्यक्ति विभिन्न है।
तो यही पर यही विचार किसके हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के। बस इसी को आपको डिटेल में लिखना। कई लोग कहानी की तरह लिखते हैं तो वो कहानी नहीं इंपॉर्टेंट होती है, थ्रू द पॉइंट लिखना है और यही लिखना है आपको जिस प्रकार आपको बताया गया है। अब नीचे आते हैं, यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे भी अब इस तरह आने लगा तो पूरे की पहले व्याख्या करनी होती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं। अब क्या करना है, तीन प्रश्न दिए जाएंगे, उसमें से केवल बहिरो सुने गूंगो पुण्य बोले रंग चले सिर छत्र धराई, केवल इसी की व्याख्या करनी, मतलब बहरा व्यक्ति सुन सकता है, गूंगा व्यक्ति बोल सकता है, और अमीर जो गरीब होता है वो अमीर हो जाता है, इतना अमीर कि सोने की छाता उसके पास आ सकती है। अब यहाँ पे भी रेखांकित अंश की व्याख्या हो गई। अब अलंकार भी पूछ लेता है। अब अलंकार कैसे करना है, आपको एक अलग से ट्रिक बताया जाएगा कि कैसे आपको अलंकार करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे आते हैं, यहाँ पे मामला आता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि अनुवाद वाला मामला कैसे करना है। देखिए जो आपको अनुवाद वाला मामला आ जाता है जो संस्कृत में होता है, कौन-कौन से चैप्टर का अनुवाद तैयार करें। देखिए सबसे पहले एक, एक वाराणसी चैप्टर आप तैयार कर लीजिए, उसका अनुवाद बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसका अनुवाद आप तैयार कर लीजिए। उसके बाद अगर हम आते हैं अनुवाद वाराणसी के बाद आपको किसका अनुवाद तैयार कर लें, अनुयुक्त विलास का अनुवाद आपको तैयार कर लेना चाहिए। और तीसरा आपको या तो जीवन सूत्राणी का अनुवाद आपको तैयार कर लेना चाहिए। और जितने भी श्लोक हैं उनको आप अलग से तैयार कर लीजिए, तो श्लोक तो लिखने को आएंगे और उन्हीं का अनुवाद भी आप तैयार कर लीजिए। तो ये भी आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट इसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नीचे आते हैं तो यहाँ पे वही चीज़ है कि जय सुभाष प्रथम सर्ग और नायक का तो मैंने बताया है, किसी भी, किसी भी, किसी भी खंडकाव्य में नायक का चरित्र चित्रण आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। हंड्रेड परसेंट आता है एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट। तो आप वो तैयार जरूर कर लीजिएगा। जीवन परिचय पाँच नंबर का आता है, जीवन परिचय वही आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इनका। और यहाँ पे तुलसीदास, सूरदास, बिहारी लाल, रसखान, चार इनका आपको याद ही करना पड़ेगा। और ये संस्कृत के प्रश्नोत्तर हैं, प्रश्नोत्तर उन्हीं चैप्टर के तैयार करने हैं जिनकी आपको अनुवाद तैयार करने हैं, बस उसके अलावा आपको किसी को नहीं तैयार करना है। निबंध तो सभी बच्चे लिख लेंगे, निबंध में आपको थोड़े बहुत पॉइंट।